दोस्तों, जब भी हमारी बॉडी के अंदर विटामिन तथा मिनरल्स की कमी हो जाती है तो हमारी नसों पर बहुत ज़्यादा असर होता है और जब हमारी नसें कमज़ोर हो जाती है तो हमारी बॉडी में बहुत सारे सिम्टम्स दिखाई देते हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स आने लगती है और इनको ठीक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel gayatri medical में, जहां आप पाते हैं दवाइयों की संपूर्ण जानकारी। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नसों की ताकत को बढ़ाने वाली सबसे पावरफुल मेडिसिन के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। वीडियो शुरू करने से पहले हम बात कर लेते हैं, जब हमारे शरीर में न्यूट्रिशन की कमी हो जाती है, खास करके जब मल्टी विटामिन तथा मल्टी मिनरल्स की कमी हो जाती है तो हमारे शरीर में क्या क्या प्रॉब्लम्स आने लगती है। तो ऐसे में हमारे शरीर में थकान तथा कमजोरी महसूस होने लगती है, भूख कम लगती है, बहुत जल्दी वेट लॉस होने लगता है, लगातार थकान महसूस होती है, विजन कमजोर हो जाता है, ठीक से दिखाई नहीं देता है, घाव ठीक से नहीं भर पाता है, पैर के तलुओं में जलन होती है, हाथ पैर में झुंझुनाहट होने लगती है। इसके अलावा याददाश्त कमजोर हो जाती है, मेमोरी लॉस हो जाती है, बोलने में प्रॉब्लम होती है, आपकी स्किन अनहेल्दी हो जाती है। ये सारे सिम्टम्स तब दिखाई देते हैं जब हमारी बॉडी में न्यूट्रिशन की डिफिशियंसी होने लगती है। इससे हमारी बॉडी का जो तंत्रिका तंत्र है वो भी खराब होने लगता है। तो चलिए हम बात कर लेते हैं मेडिसिन के बारे में। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं reconia silver tablet के बारे में। तो यह एक प्रकार की फोर्टिफाइड माइक्रो न्यूट्रिएंट्स टेबलेट है। reconia silver tablet की बात करते हैं तो इसे सन फार्मा कंपनी द्वारा बनाया जाता है और इस टेबलेट के प्राइस की बात करते हैं तो 15 टेबलेट आपको 76 रुपए के लगभग मिल जाती है। इस टेबलेट की डिटेल में बात करें तो यह एक प्रकार की सप्लीमेंट है और इसके अंदर 45 माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं। यह आपकी जनरल हेल्थ के लिए बहुत अच्छी सप्लीमेंट है। इस टेबलेट के कंपोजिशन की बात करें, यानी कि इस टेबलेट में क्या क्या मिलाया जाता है, तो इस टेबलेट के अंदर vitamin A, vitamin B1, vitamin B6, vitamin B12, vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin K और सभी मिनरल्स जैसे कैल्शियम, सेलेनियम, ये सभी चीज़ें इसमें मिलाई जाती है। अब बात कर लेते हैं इस टेबलेट का क्या यूज़ है और इसको लेने पर क्या क्या बेनिफिट मिलता है। तो ये टेबलेट हमारी बॉडी के नर्वस फंक्शन को इम्प्रूव करती है, यानी कि ये टेबलेट हमारी नसों की ताकत को बढ़ाती है, उसको मेंटेन करती है, इम्यूनिटी पावर को बूस्ट करती है, हार्ट की हेल्थ के लिए अच्छी होती है, हार्ट की हेल्थ को इम्प्रूव करती है, एनर्जी को बूस्ट करती है, मेटाबॉलिज्म को इम्प्रूव करती है, साथ में वुंड हीलिंग में भी हेल्प करती है, यानी कि घाव भरने में भी मदद करती है, बॉडी को फ्री रेडिकल से बचाती है। ये टेबलेट आपकी ग्रोथ को प्रमोट करती है, आपकी भूख को बढ़ाती है, साथ में कमजोरी तथा थकान को दूर करती है। इस प्रकार इन सभी समस्याओं को ठीक करती है।
अब बात कर लेते हैं इस टैबलेट का क्या डोज होता है और इसे कितने दिन तक लिया जाता है। इस टैबलेट के डोज की बात करते हैं तो इस टैबलेट को व्यक्ति की बीमारी के हिसाब से इस टैबलेट का डोज दिया जाता है। इस टैबलेट के कॉमन डोज की बात करते हैं तो एडल्ट व्यक्ति को एक टैबलेट रोज लेने की सलाह दी जाती है और इसे हमेशा खाना खाने के बाद लिया जाता है। इस टैबलेट के टाइम ड्यूरेशन की बात करते हैं तो इस टैबलेट को मिनिमम 15 दिन तक लिया जाता है और यदि किसी व्यक्ति को ज़्यादा प्रॉब्लम होती है तो उसे लंबे समय तक यानी कि 30 दिन तक भी दिया जा सकता है। इस टैबलेट के साइड इफेक्ट की बात करते हैं तो वैसे तो इस टैबलेट से किसी भी प्रकार का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है, लेकिन यदि कोई व्यक्ति इस टैबलेट का ओवरडोज ले लेता है तो उस व्यक्ति को इस टैबलेट से साइड इफेक्ट तो हो सकते हैं, जैसे nausea, vomiting, abdominal pain, headache, gastric irritations, constipations, इस प्रकार के कुछ कॉमन साइड इफेक्ट हो सकते हैं। इसके अलावा अगर और कोई साइड इफेक्ट होते हैं तो इस टैबलेट को लेना बंद करें और अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। दोस्तों यहाँ पर हम कुछ इंटरेक्शन की बात करते हैं तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है, जैसे जब भी आप इस तरह की मल्टीविटामिन लेते हैं तो आपको बैलेंस डाइट लेना चाहिए, यानी कि आपको अच्छे से डाइट लेना चाहिए, लो कैलोरी वाला खाना खाना चाहिए, एक्सरसाइज करनी चाहिए, रनिंग करनी चाहिए, हैप्पी रहना चाहिए, खुश रहना चाहिए। अगर आप ये सारा काम करते हैं तो आपकी बॉडी मेंटेन रहेगी, बॉडी अच्छी रहेगी। तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी reconia silver tablet के बारे में। यदि जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, जिससे कि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। जय हिंद, जय भारत।